बजट पेश किया गए और मेरा साफ मानना है और हमारे पार्टी का सपस्ट मानना है कि ये बजट नहीं था बलकि देश का सेल था देश निर्मान के लिए कोई बजट नहीं बलकि ये देश बेचने का बजट था लोग सब लोग जानते हैं पहले रेलवे को बेचा एर इंडिया को बेचा भारत पेट्रोलियम को बेचा गया तरह तरह की संस्थानों के संपत्यों को बेचा गया और ये पूरी तरीके से जितने प्रतिस्थान है और जितनी संपत्या है बची वी देश की उसको बेचने की तयारी और निजी छिद्रों में देने की तयारी चल रही है इस बजट में और क्या बिकरा है गैस पाइपलाइन है स्टेडियम है सरक मार्ग है वैर हाउसेज है जो देश संपत्या रही उसको और बेचने की पूर जोर तरीके से पैयारी की जा दिया है आम नागरिकों का कमर तोर दिया गया है और केवल कुछ चंद लोगों का ही इस बजट में ख्याल रखने का काम भारत सरकार ने किया है आप देखे होंगे कि बिहार में डबल इंजन की सरकार है और लोग कई एक बजट बिहार का देख लिया भारत सरकार का देख लिया कि बिहार के लिए उन लोगों ने क्या किया बिहार को पूरी तरीके से ठागने का काम किया गया और अदबुद है जब बिहार को कुछ नहीं मिल रहा था तो बिहार से जो जीते वे उन्चालिस सांसाद हो तेबल थप थपा रहे था बिहार को एक भी इंफरस्ट्रक्शर के लिए कुछ नहीं मिला कोई विशेश पैकेज नहीं स्पेशल स्टेटस तो दूर की बात है लेकिन कोई एक काम ऐसा बिहार के लिए कोई योजना के तहट या कोई अलग बिहार को देखते हुए अगर कोई प्लानिंग अगर की गई होती तो शायद आप लोगों को हम लोगों को खुशी होती है लेकिन बिहार को पूरी तरीके से इग्नोर किया गया हम तो बिहार के मुख्यमंत्री से पूछते रहेंगे कि किवल हाथी हिला इस ने यह बताएं कि बिहार को इस बजजट से क्या मिला भी हाल में डबल इंजन की सरकार है तो क्या दिख रहा है लग क्या आपको विशेश तोर पे बिहार को मदद मिली सहयोग भी जाए इंफ्रास्रक्टर के छेत्र में हो या किसी यांदे पूरी तरीके से बिहार के साथ जो है सौतेला वेवहार किया गया और केंद्र सरकार लगतार जो यह कहती रही है कि 2022 तक जो है किसानों का आए दुगुना करेंगे लेकिन 2020 में भीकारी बनाने की तैयारी केंद्र सरकार बिहार की क्या देनी स्तिती है यह आप सब लोगों को पता है धान के खरीद को लेकर के या जिस प्रकार से अलग विशेश अतरिक्त बोज डीजल पर बढ़ाया गया है टाइक्स बढ़ाया गया आम लोगों पर यह सब लोग हम लोग देख रहे हैं मुक्यमंत्री खामोश क्यों है इस बजट के आने के बाद यह समझ में नहीं आना है खामोशी शाद इसलिए है क्योंकि उनके पास बोलने के लिए कुछ नहीं है कि बिहार को इस डबल इंजिन्ट की सरकान ने क्या दिया ना कोई कारखाना ना कोई उद्द्यों ना रोजगार की चर्चा ना इंफ्रस्रक्शर की बातें कोई यह ना अग्रिकल्चर में कोई एक ऐसा सेक्टर नहीं जहां बिहार को कुछ मिला हूँ आप लोग याद किजिए वो दौर जब लालु जी रेल मंत्री वाकर तर इसमें तो रेलवे गाए भी हो गया रेल वे को इसले goods किया गया कर्सक्तों कि लोग लालु जी की तुनाहीं कर सकते थी अधर्न ने लालु जी ने रेल्वे को च्लाने का काम की हर एक साल 90 हजार करोर का मुनाफा लालु जी ने दिया था और ऐसे में दिया था जब हर साल जो है किराया कम किया जाता था यही बिहार को लालू जी ने तीन-चार कार खाने रेल्वे को रेल्वे ने उस समय बिहार को देने का काम किया आज कहां है क्या मिल रहा है बिहार को और वो तब था जब यहां बीजेपी और एंडिये की सरकार थी बिना पक्षपात किये हुए विशेश पैकेट एक लाग पचीस हजार करोर का भी यूपिय के समय में बिहार को लालू जी ने दिद्रूमाने का काम किया अज तो हम लोग सब लोग पूछ रहें कि क्या मिल रहा है भी हर को उन-चालिस शांसत जीत करके गये हैं के वल ताली पीटने गये या बिहार के लिए आवाज उठाने गये अज दुर भाग यह है जो लोग भी जीत करके थाली पीटने का काम कर रहे हैं लेकिन पूरी तरीके से तेज की जनता निराश हैं आम नागरिक निराश हैं परिशान हैं और पूरी तरीके से उन पर जो है बत्रिक्त बोज डालने की तयारी के इंद्र सरकाने की है इसमें समझदार को समझाने का कोई मतलब नहीं सब लोग समझदार हैं और सब लोग समझते हैं कि चुनाव जहां जहां चुनाओं हैं उसका बार बार चीख-चीख के नाम लिया गया यह सभाविक है ना विहार में वएक्षीन सबको मिल रहा था फ्रीम 10 लाख रोजगार जो है सभी लोगों को बिहार में मिल रहा था आप तो इसकी चर्चा नहीं कीजिए क्योंकि उनके अनुसार तो वो चुनाव में जुम्ला होता है तो जहाँ जहाँ चुनाव हैं वहां केवल गोशनाई की गई है काम नहीं करना है अपना काम बनता महार में जाए जनता यही पीजेपी और एंडिये सरकार का काम है यहां भी लोगों को ठगा गया उभ्य किया नहीं कहा गया था कि क्या नहीं करेंगे डैबल इंजन की सरकार भिहार को विशविशाच का दर्जा लेकिन पत्रना युनिवराशिटी को भी सेंट्री लुनिवरसीटी तो आप अंदाजा लगा सकते हैं एक नई उनिवर्सिटी का भी निर्मान बिहार में बजट में नहीं है ना कोई अच्छे अस्पताल ना कोलेज ना कोई अलग इंफ्रास्रक्शर की सुविधाएं कुछ भी अलग बिहार में नहीं है बिहार की लिए कि अब तो देश को ही ब बजट बजट ही नहीं बलकि सेल था यह देश के निर्मान के लिए नहीं बलकि देश को बेचने का बजट और सेल था और यह आप सब लोगों ने देखा होगा और पूरी तरीके से पहले लोगों में उत्साह होता था कि हमारे लिए क्या मिलेगा क्या सरकार आगे पांच सा लेकिन अब पूरी तरीके से निराशा जनक और हम लोग को को मीद थी बज़ेपी से यही बजट लाएंगे देश को बेचने वाला ही बज़ट लाएंगे आज सनुभीधान खत्रे में हैं देश खत्रे में हैं पूरी तरीके से सरकारी इंस्टिशन हो या किसान हो सब सब लोग जो है निराश है मायूस है इस मौझूदा सरकार के बजट से और सेल से कर दितो दोतो प्रभा है इस मौझूदा सरकार के बच्छूदा इस कोई दितान